हेलो फ्रेंड्स, तो मौसम चल रहा है Chinese App के रिप्लेसमेंट का, तो आप सभी Shareit का उपयोग तो करते ही होंगे और सबके फ़ोन में आमतौर पर Shareit होता ही है। Shareit एक Chinese App है जो कि भारतीय मार्केट में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है। हम अपनी फाइल्स को शेयर करने के लिए Shareit का यूज करते हैं। तो चलिए आज मैं बताता हूँ कि अगर Shareit को आप रिप्लेस करना चाहते हैं, इसकी जगह पे कोई और ऐप आप यूज करना चाहते हैं तो कौन से ऐप का यूज करें। ये जो ऐप है आपके सामने स्क्रीन पे दिख रहा है, ये है google files. आप इसे फाइल्स या google files नाम से सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने इसे सर्च करके डाउनलोड कर लिया है। अब देखिए मैं इस ऐप को खोल रहा हूँ और आपको दिखेगा इसका इंटरफेस। इसमें देखिए उनतीस लाख समीक्षाएँ हैं और इसको अच्छी खासी रेटिंग मिली है, 4.6 की रेटिंग है प्ले स्टोर पर, 50 करोड़ डाउनलोड है इसके, यानी कि बहुत ही अच्छा ऐप है। चलिए मैं इसे खोलता हूँ। देखिए हमने गूगल फाइल ऐप को ओपन कर दिया है। इस ऐप में आपको तीन टैब मिलेंगे। तो हमारा पर्पज़ है यहाँ पे फाइल्स को शेयर करना google files ऐप के ज़रिए। तो हम तीसरे टैब पर क्लिक करेंगे शेयर। यहाँ पे आप देख रहे हैं लिखा है बिना इंटरनेट के फटाफट फाइलें शेयर करें। मैं इस डिवाइस को रोटेट कर देता हूँ इस डायरेक्शन में, जिससे आपको कि सही तरीके से ये चीज़ समझ में आ जाए। अब आप सही तरीके से देख सकते हैं यहाँ पे फाइल्स का ऑप्शन है। इस, इस ऐप में आपको तीन टैब मिलेंगे। पहला टैब है डिलीट का, मिटाएं, दूसरा टैब है ब्राउजिंग का और तीसरा है शेयर का। और यहाँ पे सेटिंग है, आप यहाँ से सेटिंग कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए आपको मेमोरी कार्ड का आपका यूज दिखाया गया है, आपके फ़ोन मेमोरी का यूज दिखाया गया है। नीचे बहुत सारे टैब आपको मिलेंगे, स्क्रीनशॉट और जो इमेज है आपके फ़ोन में, media files, WhatsApp media, videos, उनके बारे में आपको टैब मिलेगा। उनको आप डिलीट कर सकते हैं और सेलेक्ट करने के बाद जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा और आप उन फाइल्स को जो चाहें आप यहाँ से सेलेक्ट करके नीचे डिलीट पर टैप करके, मिटाएं पर टैप करके डिलीट कर सकते हैं। तो अभी हमें डिलीट नहीं करना है, हम इसे बैक जाते हैं। और फिर दूसरा है ब्राउजिंग का ऑप्शन। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे डिवाइस मेमोरी एसडी कार्ड लिखा हुआ है। यहाँ पे आप जैसे फाइल मैनेजर में फाइलें खोलते हैं वैसे ही आप यहाँ पे फाइलें खोल सकते हैं। तो हमारा पर्पज़ है इस ऐप के ज़रिए फाइलें शेयर करना। तो हम तीसरे टैब पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है शेयर, यहाँ पे लिखा गया है भेजें और पाएँ। तो अगर आप इंग्लिश में कर रखे होंगे तो आपको लिखेगा सेंड और रिसीव। यहाँ पे लिखा गया है कि बिना इंटरनेट के फाइलें फटाफट शेयर करें। तो चलिए हम इसे ट्राई करते हैं और Shareit की जगह इसे रिप्लेस करके देखते हैं कि यह google files से फाइलें भेजने के मामले में कैसा काम करता है। मैं इससे पहले भी कई बार टेस्ट कर चुका हूं और इसने काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिया है, इसलिए मैं Shareit की जगह पे इसे यूज करने के लिए रिकमेंड करता हूं। तो हम क्लिक करते हैं सेंड पर। यहाँ पे आपका नाम सेट करने के लिए आएगा, मैंने नाम सेट कर दिया है। और फिर यहाँ पे बता रहा है कि अपने दोस्त से एप्लीकेशन खोलकर पाएँ बटन पर टैप करने के लिए बोलें। तो आपके जो फ्रेंड्स हैं वो टैप करेंगे रिसीव बटन पर।
उन्होंने भी google files ऐप को खोल लिया है, तो उन्होंने करना है रिसीव, और जैसे ही वो करेंगे रिसीव, देखिए मेरे फ्रेंड्स जो कि पी नाम से हैं यहाँ पे आ गया है। अब हम पी पे टाइप करेंगे और फिर यहाँ पे लिखेगा कि पी से जोड़ा जा रहा है, कनेक्शन हो रहा है। इस कनेक्टिंग की प्रक्रिया में आपको कुछ सेकंड लग सकते हैं, 10 से 15 सेकंड लग सकते हैं। अगले फ़ोन में आपको एक प्रॉम्प्ट आएगा ये डिक्लाइन और कनेक्ट का, तो मुझे करना कनेक्ट, मैंने कर दिया कनेक्ट। आप इससे पहले कनेक्ट करने से पहले आप यहाँ पे आईडी मैच कर लीजिएगा, कनेक्शन आईडी 145145, यहाँ पे भी 145145 कनेक्ट कर लिया हमने। पी से कनेक्शन जोड़ा जा रहा है। अभी हमने यहाँ पे एक्सेप्ट किया है, इसलिए अभी हम सेकंड अभी गिनेंगे कि कितने सेकंड का टाइम लगा कनेक्ट होने में। ये देखिए कनेक्शन हो गया है सक्सेसफुल। और अब हम कोई फाइल जो भेजना चाहते हैं हम अपने उस फाइल पे पहुंच जाएंगे। यहाँ पे बहुत सारे टैब है, डाउनलोड का, वीडियो का, एप्लीकेशन का, इमेज का, ऑडियो का और डॉक्यूमेंट्स का। जैसे कि shareit में आपको शो होता है वैसे यहाँ पर है। अगर मान लीजिए हमको कोई वीडियो भेजना है तो हम यहाँ पे वीडियो टैब में क्लिक करेंगे और हमारे फ़ोन में जो वीडियो होगा हमारे सामने आ जाएगा। यहाँ पे कुछ मूवीज़ के वीडियो हैं, कुछ और दूसरे वीडियो हैं, तो यहाँ से मैं जो चाहूँ वीडियो भेज सकता हूँ। हम यहाँ से कोई एक वीडियो टेस्ट करने के लिए सेलेक्ट कर देते हैं। जैसे मान लीजिए corona virus the silent killer, इस वीडियो को हम टैप कर रहे हैं और इसे सेंड कर रहे हैं। अब फिर ये देखिए सेंड किया जा रहा है। देखिए फाइल सेंड होने में कितना समय लगता है। यहाँ पे स्पीड काफ़ी अच्छी मिल रही है। 300 एम बी की फ़ाइल है जो कि सेंड हो जाएगी 1 मिनट 26 सेकेंड में। तो यह स्पीड काफ़ी अच्छी है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें कोई ऐड नहीं है, shareit की तरह कोई ऐसी चीज़ नहीं जो आपको बार-बार परेशान करती हो। और ये हो गया आपका वीडियो फाइनल सेंड हो गया, दो सौ निन्यानवे एम बी सेंड हो गया। कुल मिला के इसमें 1.5 मिनट का समय लगा, तो काफ़ी फास्ट है। मतलब वन जी बी की फाइल आप 5 मिनट के अंदर ही इसमें सेंड कर सकते हैं। shareit जैसी ही स्पीड यहाँ पे भी है। तो फिर ठीक है दोस्तों, आपसे आप इस ऐप को रिप्लेस कर लीजिए और यूज़ करिए shareit और एम आई ड्रॉप की जगह पे google files का। और भी कुछ ऐप्स हैं जो कि इंडियन है, जैसे कि जियो का शेयरिंग ऐप है, आप उसे सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर मैं उसके बारे में भी एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। और यह ऐप काफ़ी अच्छा है, इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आ रही कनेक्शन में और बड़ी ही आसानी से फाइल सेंड हो जा रही है। तो ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.